Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा और आपको पता होगा कि मैंने टाइटल दिया है कि हिंदी में पास कैसे करें। जी हाँ, कमेंट आप चाहे जो कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो है जेन्युइन आपको चीज़ें बताएंगे, क्योंकि आपको आप यही कमेंट किए थे सर मेरा हिंदी नहीं तैयार है, अब दस दिन बचे हैं, हम आखिरकार कैसे करेंगे लास्ट दस दिनों में, तो हिंदी में पास होने का आप ट्रिक बता दीजिए। तो यहाँ पे मैं पेपर को पास करने की ट्रिक बताऊंगा, ये नहीं कि इसमें टॉप करवा देंगे। कुछ चीज़ें होती हैं बच्चों कि बिना पढ़े भी आप, मतलब ज़्यादा आपको पढ़ना है ही नहीं, बस थोड़ा सा पढ़ना है, बस थोड़ा सा पढ़ने की ज़रूरत है, बाकी आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना है, ठीक है ना। मैं आपको जो टिप्स ट्रिक्स दूंगा केवल उन्हीं को फॉलो करिएगा और हिंदी में इस बात की हम सौ परसेंट गारंटी लेंगे कि इस तरीके से आप पूरा पूरा पेपर को पास कर जाएंगे, ठीक है ना। चलिए, तो ट्रिक क्या है, तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि बहुविकल्पी बिल्कुल भी मत पढ़ें, बहुविकल्पी मत पढ़िए, बहुविकल्पी अभी आप कर लेंगे, मैं आपको बता रहा हूँ, बहुविकल्पी मत पढ़िए, अभी बहुविकल्पी आप कर लेंगे, कर लेंगे तो कर लेंगे, ठीक है ना। बहुविकल्पी पढ़ना नहीं है, ये कर लेंगे और राइट राइट आंसर करके आएंगे। आप कहेंगे सर कैसे करके आएंगे, उसको मैं अभी बता रहा हूँ, लेकिन हाँ जो लास्ट में मैं टिप्स अभी दे रहा हूँ, बीच में दूंगा, उसको फॉलो करेंगे तभी आप हिंदी में पास कर पाएंगे, इसको तैयार हो पाएगा, नहीं तो तैयार नहीं हो पाएगा। अभी बहुविकल्पी बताते हैं वो ट्रिक क्या होने वाली जिससे आप कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए पद्यांश, जो पद्यांश आपका रहेगा यही यूपी बोर्ड परीक्षा में दस अंकों का पूछा जाएगा। तो जो पद्यांश है कितनों अंकों का पूछा जाएगा, दस अंकों का, दस नंबर का पूछा जाएगा। और यहाँ पे पद्यांश से पांच प्रश्न बनेंगे, हर एक प्रश्न दो अंकों का रहेगा, टोटल कितना आपका दस नंबर आपका वहां पे दिया जाएगा, ठीक है ना। देखिए यहाँ पे पद्यांश है, पद्यांश देखिए अभी हम आपको बता रहे हैं कैसे करना है। यहाँ पे है माता अपने सब पुत्रों को समान भाव से चाहती है, इसी प्रकार पृथ्वी पर बसने वाला जन बराबर, उसमें ऊंच और नीच का भाव नहीं है, जो मातृ भूमि के उदय के साथ बड़ा हुआ है। तो ये आपका पद्यांश है। अब पद्यांश से पांच प्रश्न बने। देखिए यहाँ पे माता अपने सभी पुत्रों को किस भाव से चाहती है, राष्ट्र के प्रत्येक अंग की सुध हमें क्यों लेनी होगी, सौहार्द और प्रागढ़ शब्द का अर्थ लिखिए, यानी कि सौहार्द और प्रागढ़ शब्द का अर्थ क्या होता है। साथ ही साथ रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। और फिर यहाँ पे है पाठ का शीर्षक, पाठ का शीर्षक यानी कि पाठ के उस पाठ का नाम क्या है और इसके लेखक कौन है, जो पाठ के शीर्षक कौन है और इसके लेखक कौन है, यही है। और इसमें ज़्यादा आपको कुछ भी नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है, ठीक है।
तो मैं आपको एक एक करके बता दूंगा, बिल्कुल भी आप टेंशन मत लीजिएगा, सारा सारा प्रश्न आपका यू हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए अब कैसे करेंगे, पहले आप सबसे पहले गद्यांश को पढ़िएगा। देखिए इसको तैयार नहीं करना, ये ऐसे ही हो जाएगा। सबसे पहले आपको गद्यांश तैयार कर पढ़ लेना है, फिर इसके बाद अब देखिए यहाँ पे दिया है माता अपने सब पुत्रों को किस भाव से चाहती है, ढूंढिए यहाँ पे, कहाँ पे दिया है, ए यहाँ पे, यहाँ पे दिया है, यहाँ पे, यहाँ पे देखिए आधे आधे, माता अपने सब पुत्रों को समान भाव से चाहती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर यही हो जाएगा, माता अपने सब पुत्रों को समान भाव से चाहती है। देखिए गद्यांश का उत्तर इसी मिल गया कि नहीं। अब देखिए राष्ट्र के प्रत्येक अंग की सुध हमें क्यों लेनी होगी, इसी का उत्तर इसी में मिलेगा। मैं आपको पास करवाने का ट्रिक है, टॉपर नहीं बनेंगे लेकिन पास हो जाएंगे, ये इतना रखिएगा। अब देखिए राष्ट्र के प्रत्येक अंग की सुध हमें क्यों लेनी होगी, यहाँ देखिए कहीं ना कहीं मिलेगा, ये यहाँ पे है, अतएव राष्ट्र के प्रत्येक अंग की सुध हमें लेनी होगी, लेकिन इसके आगे वाला जो पोर्शन होगा उसको आप तैयार करिएगा। किसी जन को पीछे छोड़कर राष्ट्र आगे नहीं बढ़ सकता, इसलिए राष्ट्र के प्रत्येक अंग की सुध हमें लेनी होगी, इसलिए हमें सुध हमें लेनी होगी। अब यहाँ पे देखिए सौहार्द और प्रागण, सौहार्द और प्रागण शब्द का अर्थ लिखिए, तो आपको पता होगा सौहार्द का अर्थ होता है जो सच्चे हृदय से, ये तो इतना तो आपको पता ही होगा हिंदी में, एक से लेके बारह में आगे एग्जाम देने, इतना तो अर्थ आपको पता ही होगा। सौहार्द मतलब जो सच्चे दिल वाले होते हैं, अच्छे दिल वाले होते हैं। और प्रांगण का, प्रांगण मतलब क्या होता है, देखिए होते हैं ना कि प्रांगण, प्रांगण में जाए, प्रांगण में खड़े हो जाए, प्रांगण में जब नेताजी का भाषण होता है देते ना, प्रांगण में वो अपना भाषण दे रहे हैं, यानी कि मैदान, मैदान अथवा क्षेत्र, कोई क्या होता है, क्षेत्र होता है, इसका यही मतलब होता है। अब है रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। यहाँ पे पृथ्वी पर निवास करने वाले जनों का विस्तार अनंत है, नगर और जनपद, पुर और गांव, जंगल और पर्वत नाना प्रकार के जनों से भरे हुए हैं। अब क्या है, इसको बढ़ा चढ़ा के लिखना है, इसको बढ़ा चढ़ा के लिखना है, क्या करना है, बढ़ा चढ़ा के लिखना है। तो लिख दे यहाँ पे पृथ्वी पर निवास करने वाले जनों का विस्तार अनंत है, यानी कि पृथ्वी पर जितने जीव हैं, जीव जो जो जीव निवास कर रहे हैं उनका विस्तार क्या है, अनंत है, ठीक है ना। बस जैसे क्या क्या है, नगर है, जनपद है, पुर है, गांव है, जंगल और पर्वत, अनेक प्रकार से अपनी जो पृथ्वी है वो भरी हुई है। बस इसी को लिख देंगे, आंसर हो जाएगा। बस देखिए ना, करते चले गए कि नहीं, कोई आपको दिक्कत हुई नहीं हुई, तो इसी प्रकार आपको पास करना है, इसीलिए कह रहे हैं कि इसको टेंशन नहीं लेना है। पाठ का शीर्षक और लेखक का नाम लिखिए। यहाँ पे क्या दिया है? पाठ के शीर्षक और लेखक का आपको नाम लिखना है। अब देखेंगे, जब एक बार चैप्टर को पढ़े रहेंगे तो आपको याद हो जाएगा कि ये किस पार्ट से है। यहाँ पे कुछ ऐसे ऐसा टिप्स मिलेगा जिसके द्वारा आप पता लगा सकते हैं ये किस पार्ट से लिया गया है। एक बार तो आप पढ़ेंगे ही, ऐसा नहीं है कि आप बस एडमिट कार्ड उठाए पहुंच गए तुरंत अपने एग्जाम सेंटर पर, ऐसा तो होगा नहीं, कुछ कुछ पढ़े रहेंगे। तो यहाँ देखिए क्या आया है राष्ट्र, क्या आया है राष्ट्र, फिर यहाँ पे राष्ट्र आया है, तो बार बार राष्ट्र आया है तो राष्ट्र के स्वरूप से लिया गया है। अब राष्ट्र के स्वरूप के लेखक कौन है? तो राष्ट्र के स्वरूप के जो लेखक है वासुदेव शरण अग्रवाल। बस, तो यहाँ पे पद्यांश बता दिए कि ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना है, बस इसमें आपको क्या पढ़ना होगा, केवल यही याद करना होगा कि इसमें कौन से पाठ है, कौन से लेखक हैं। तो बाकी चार नंबर तो आपका हो गया कि नहीं, चार नंबर आपका हो गया कि नहीं, पहले ये कमेंट कर दीजिए कि यस सर चार नंबर हो गया, हो गया। इसी प्रकार आप पद्यांश कर लेंगे, इसका हिंदी अर्थ आप निकाल ही लेंगे, इस इतना टेंशन ना लीजिएगा। बस इसी में ऐसे ही चार ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है ना, इसी से प्रश्न बनेंगे तो ये भी आपका चार अंक मिल जाएगा, दस अंक आपका क्लियर हो गया। अब देखिए जीवन परिचय, इसमें ज्यादा आपको कुछ करना रहेगा क्या? नहीं यार, कुछ भी नहीं करना रहेगा, केवल व केवल इनका आप तीन चीज तैयार करिएगा। तीन चीज आपको क्या क्या वो तैयार करना है। अगर आप किसी का जीवन परिचय तैयार कर रहे, कर रहे हैं, अगर बस ये तैयार कर लेंगे ना तो आपका पूरा जीवन परिचय ऐसे यूं तैयार हो जाएगा। देखिएगा किसी भी, देखिए लेखक और कवि दो का जीवन परिचय आएगा, लेखक का पांच अंक का आएगा और कवि का भी कितना आएगा, पांच अंक का आपका जीवन परिचय पूछा जाएगा, पांच पांच अंक का आपका पूछा जाएगा। लेखक का आपको लिखने का तरीका क्या होना चाहिए, बस इनका जन्म याद कर लीजिए किस जन्म में हुआ था, स्थान याद कर लीजिएगा, माता का नाम याद कर लीजिएगा, पिता का नाम याद कर लीजिएगा और पढ़ाई, इन्होंने पढ़ाई क्या की थी और इनकी मृत्यु याद कर लीजिएगा। बस इतना आप याद कर लेंगे तो आप लेखक का जीवन परिचय तैयार, किसी भी लेखक का बस यही आपको याद करना है। अब इतना तो आप कुछ ही मिनट में याद कर सकते हैं। और इनकी प्रमुख रचनाएं, प्रमुख रचनाएं, अब अगर ये जो रचनाएं हैं लेखक के साथ साथ याद कर लेंगे तो बहुविकल्पी आपका हो जाएगा, बहुविकल्पी आपका हो जाएगा। कैसे देखिए यहाँ पे भारत की एकता के लेखक हैं। अब कौन है एकता के लेखक? जब लेखक के आप प्रमुख रचनाएं याद किए रहेंगे तो आप ये भी हल कर लेंगे। तो आप जब बहुविकल्पी भी आपका एक तीर में दो निशाना हो जाएगा, लेखक का जीवन परिचय याद करते करते उनकी प्रमुख रचनाएं भी याद कर लेंगे। वहीं पे कवि का, अब यहाँ पे देखिए तो लेखक से संबंधित पांच अंक आएगा, पांच अंक कवि से उठा के प्रश्न देंगे बहुविकल्पी। यहाँ पे ये तो इसी प्रकार कवि का जन्म, मृत्यु, पिता का नाम, माता का नाम याद कर लेंगे और इनकी प्रमुख कृतियां याद कर लेंगे। क्या याद कर लेंगे? प्रमुख कृतियां आप लोग याद कर लेंगे, हो गया, ठीक है ना। चलिए अब यार पंचलाइट की कहानी कौन नहीं सुना लेगा, लाइटी लाटी की कहानी कौन नहीं सुना लेगा, बहादुर ध्रुव यात्रा की कहानी कौन नहीं सुना लेगा। एक बार बहादुर की कहानी पढ़ लीजिए। बहादुर एक लड़का था, नेपाल का रहने वाला था, उसकी मम्मी ने उसको तो थप्पड़ दिया तो भाग के चला है शहर। शहर में लेखक की पत्नी ने उसे नौकर के रूप में रख लिया। फिर शुरू शुरू में उससे अच्छा व्यवहार करते थे, बाद में उसके साथ बुरा व्यवहार करने लगे, चोरी का इल्जाम, मारना पीटना इत्यादि काम करने लगे। बहादुर कहानी है, बस बस ऐसी लिखना है। उसके बाद वो छोड़ के भाग गया। फिर घर वाले पछताने लगे कि अरे बहादुर तो भाग गया, तो अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। तो ये बहादुर कहानी देखिए कितना छोटे में डिटेल में आपको बता दिया ना। पंचलाइट, पंचलाइट मतलब कि एक महतो टोली होती है और वो लोग जाते हैं और नवरात्रि का मेला होता है उनके गांव में, वहाँ से पंचलाइट खरीदते हैं, फिर आते हैं। गुलरी होती है, गुलरी का एक लवर होता है, क्योंकि उसका जो लवर होता है उसको मार के खेत दिया गया था, क्योंकि वो गुलरी को लेके भागा रहता था। हाँ, फिर एक दिन क्या हुआ कि जब वो पंचलाइट लेके आए तो पंचलाइट कोई नहीं जला पाया, तो गुलरी ने बोला कि यार मेरा लवर तो जला लेता है, तो यह बात पंचों तक पहुंचा दी। फिर उसके लवर ने आके, मतलब वही जो प्रेमी है, प्रेमी ने आके उसका पंचलाइट जला दिया और फिर उसको भी एक्सेप्ट कर लें, बिल्कुल कहीं चाहे जितनी बार भागो कोई दिक्कत नहीं है। बस यही है कहानी, और कुछ है भैया एक बार पढ़ लेंगे तैयार हो जाएगा। हाँ, लेखक का जीवन परिचय और कवि का जीवन परिचय कर ही लेंगे। जन्म मृत्यु याद कर लीजिए, बस देते चले जाइए। अयोध्या सिंह हरिऔध का जन्म हियाँ हुआ था, ये इस स्थान के थे, इनके पिता का नाम ये था, माता ये थी, पढ़ाई ये किए थे, इनकी मृत्यु इस दिन हो गई थी। प्रमुख कृतियां लिख दीजिए बस, और आपको कुछ करने की जरूरत ही नहीं। तो पाँच पाँच दस, पाँच पंद्रह आप फ्री का ले लेंगे, और उधर से अगर आप दस दस पद्यांश गद्यांश में ले लेंगे, कितना हो गया आपका, पैंतालीस अंक के हो गया, हो गया कि नहीं, सॉरी पंद्रह, पंद्रह बीस, बीस पैंतीस अंक हो, हो जाएगा। दस अंक का बहुविकल्पी अगर इनका कृतियाँ और लेखक का कृतियाँ रचना याद कर लेंगे तो दस अंक का बहुविकल्पी हो जाएगा, पैंतालीस अंक आपका ऐसी हो जाएगा। पास मार्क का तो आपको मिल गया, अब क्या चाहिए, अब एक्स्ट्रा जा रहा है यहाँ पे। अब ये स्वपठित काव्यखंड पर ये फिक्स रहेगा कि आप, आप, आपका जो जिला रहेगा वहीं से ये प्रश्न आएगा, तो जो जिस जिले से हैं आप उसी के आधार पर आप तैयार कर लीजिए इसको, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं होगी। संस्कृत का मतलब अनुवाद है, मान लीजिए तैयार नहीं है तो इसको तो हम अभी नहीं बताएंगे क्योंकि इसको तो पढ़ना रहेगा आपको। अगर आपको कुछ भी संस्कृत आती है तो बिल्कुल छाप दीजिएगा, ठीक है ना। पेपर में एक भी प्रश्न छोड़ना नहीं है, जिसना है वो भी छापना है, लेकिन सबसे पहले उसी को छापना है जो कि आपका है। तो ये देखिए भैया, आप इसको पढ़ना पड़ेगा और आप बिना पढ़ने वाले दे रहे हैं इसलिए। अब अरे मुहावरे नहीं तैयार कर सकते, हाथ पीले करना, हाँ शादी करना वही है हाथ पीले करना, हाँ अंधे की लकड़ी यानी कि सहारा बनना, अरे ये तो कर लेंगे, इसमें टेंशन ही नहीं ना। संधि विच्छेद हमेशा का संधि विच्छेद आप कर लेंगे, ये तो इतना हार्ड नहीं है, दसवीं में पढ़े ही होंगे। हाँ विभक्ति वचन पहचान लेंगे, ये तो कर ही लेंगे। अब चले आइए, ये सब कर लेंगे। अब यहाँ पे लास्ट में मैं बता देता हूँ, ये फिक्स है। रस छंद अलंकार तैयार कर लीजिएगा। मैं आपको बस तीन ही चीज़ बोला हूँ तैयार करने के लिए। किसी पाठ का लेखक और शीर्षक, यानी कि उस पाठ का नाम लिखना है। जीवन परिचय में जन्म, मृत्यु और याद कर लेना है। प्रमुख रचनाएं कृतियाँ याद कर लेंगे, वो याद कर लेंगे दो ठो, और फिर रस छंद अलंकार आप याद कर लेंगे। पत्र, आवेदन पत्र और प्रार्थना पत्र जरूर तैयार कर लेंगे। इसमें इसको एक आएगा, लेकिन आप दोनों तैयार कर लीजिएगा। बस एक लिखने का सीक्वेंस पता होना चाहिए, बाकी लिख लेंगे, ठीक है ना, कोई इतना नहीं है। निबंध तो चाहे जो लिख दीजिएगा, दहेज क्यों नहीं लेना चाहिए, दहेज ले रहे हैं, प्रताड़ित किया जा रहा है। हाँ, आधुनिक शिक्षा प्रणाली पे आ जाएगा। आधुनिक शिक्षा प्रणाली क्या है, जैसे आजकल हम लोग मोबाइल से पढ़ रहे हैं, डिजिटल हो गया है। आधुनिक शिक्षा प्रणाली की हानि क्या है, हानि में लिख दीजिएगा जिनके पास मोबाइल नहीं है वो पढ़ाई नहीं कर पाएंगे। तो ये सब लिखना है, बाकी ये कर लेंगे, इतना ज़्यादा टेंशन नहीं है। तो अगर ये टिप्स अपनाएंगे ना तो पास हो जाएंगे यार, ज़्यादा पढ़ने की जरूरत है ही नहीं आपकी इसमें, ठीक है ना। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और एक बार टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए। और हाँ यार, एक जब आप इतना जुड़े हुए हैं तो एक प्लीज़ आप एक काम करिएगा, SKM study, SKM study classes, SKM study classes dot com, SKM study classes dot com Google पर जरूर सर्च करें प्लीज़। आपसे रिक्वेस्ट है कि जितने बच्चे हैं SKM study गूगल पर जाके क्लासेस डॉट कॉम जरूर सर्च करेंगे और वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। प्रीवियस ईयर का मॉडल पेपर 100% आएगा। Link in the description box है, वहां पर भी जाके क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक दिया गया है नीचे, जाके डाउनलोड कर लीजिएगा। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।